अब हिंदुस्तान बदल चुका है ये नया हिंदुस्तान है घर में घुसे गावी और मारे गावी ये डायलोग उस फिल्म का है जिसने हर किसी को दिवाना कर दिया है हम बात कर रहे हैं विकी कोशल और यामी गौतम की फिल्म उरी दसर्जिकल स्ट्राइक की इस फिल्म को रिलीज हुए तीन हफते हो गए है और ये फिल्म थमने का नाम ही नहीं ले रही है इस फिल्म ने 2018 की टॉप ग्रोसस फिल्म में संजू, पदमावत और सिंबा को पचार दिया है अब वो कैसे? आईए बताते हैं आपको अपनी इस रिपोर्ट में दरसल अगर उरी के तीन हफतों के कलेक्शन को मिला दिया जाया तो इस फिल्म ने 35 करोर रुपए की कमाई की है वहीं संजू ने तीन हफते में 31 करोर 62 लाग रुपए कमाई थे पदमावत ने 31 करोर 75 लाग और सिंबा ने 20 करोर 6 लाग तो इस मामले में देखा जाये तो विकी ने रनवीर और रनवीर को हरा डाला है वैसे आपको बता दें कि इस बात की जानकारी खुद ट्रेड एक्सपर्ट तरणादश ने ट्वीट करके दी है उन्होंने लिखा की This is an eye-opener, उरी the surgical strike, collects 35 करोर प्लस in week 3 which is more than week 3 business of Sanju, Padmavar and Simba the top 3 grosses of 2018 उरी, how's the josh? वैसे देखा जाये तो उरी फिल्म को ना सिर्फ स्टार्स ने और और ओडियन्स ने बल्कि पॉलिटेशन्स ने भी खुब प्यार दिया है इस फिल्म ने लोगों के रॉंगते खड़े कर दिये थे आपको बता दी कि ये फिल्म 170 करोर से ज्यादा का कारोबार कर चुकी है वैल अब देखना ये होगा कि फिल्म और कितने रिकॉर्ड्स अपने नाम करती है ट्यूजर करते हमारी थिल्म स्क्रीनिंग अर्मि आपक के लिए ठीगी है अ तो उनने के लाए ट्रिब्यूट है तो में खुशी होती है की वह त्डेखने आ रहें हमारा लेट्मस तेस्स है अधित्या शुरू आत writer यह एक ऐसी फिल्म हो कि आर्मी भी जब देखे तो उन्हें फखर फंसुप महसूस हो उन्हें लगे कि एक फिल्म बनी है जो उनकी जिंदेगी को अथेंटिसिटी के साथ दिखा रही है तो हमारी इतरफ से छोटी कोशिश है, ट्रिब्यूट है यह एक बढ़ पर फिल्म पसंद आती है यह भी आपके कहना चाहूं कि बहुत एक अच्छे नोट पर शुरुवात हुए है जिस तरह के मैसिज आ रहे हैं, वम लग ट्वीट पढ़ रहे हैं, बहुत बहुत अच्छा लग रहे हैं यह एक एक सब्स्क्राइब कर दो कि अच्छा है, बहुत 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 है तब बहुत बहुत घए तब गड्माहसूस हो रहे हैं र हाज हम पसंद इहां पर आये हैं रहे हैं To meet & Greet them in OX So very excited, looking forward to it अच्छा लगता है जब कोई आर्मी वाला कहते हैं कि आर्मी वाले लग रहते हैं बहुत बड़ा वैलिडेशन होता ही है बहुत खुनपसीना गया है वो अचीव करने के लिए तो बहुत अच्छा लगता है बाकी दो कुछ नहीं हमारे तरफ से छोटा सा थैंक्यू ही है उनक इतनी भी हम इस फिल्म में दिखा पाएं है शायद उनकी 10 परसेंट भी नहीं है जो अपने वो रियल लाइफ में वो जितना इस देश को देते हैं और देशवासियों को देते हैं तो अच्छा लगता है कि रियल हीरो फिल्म के फाइनली फिल्म देख रहे है तो कि की सबता अगर इस उसक रता जदना इस ठीम करते है जो तुछ रए सराइ मुकां और बनार्म देख सेन्स का में आपी कहना चाहते हैं? Actually, we should be thanking Indian Army because surgical strike रहा तभी ए फिल्म नहीं होता तो शाइज ए फिल्म नहीं हो पाती है सब्सक्राइशन आप सभी को सभी ने रेटिंग में 5 दे आओं जी, thank you क्या मैंदमें था? क्या मैंदमें था? सभी नहीं था? जब फिल्म बन रही थी? जब अफर आए था था तो बड़ी excitement थी जानने के लिए इस देश का नागरिक होने के नादे बड़ी excitement थी कि अच्छा हुआ क्या था? असलिएत में क्या हुआ था? कैसे हुआ था? प्लानिंग कैसे हुई थी? कैसे किया गया? यह तो सबको पता है कि बहां से यह mission ऐसा था कि जहां से देश का हर जवान जो गया था इस mission पर उस जंदा वापस लोटा था और यह बहुत गर्व की बात थी इतना एफिशेंटली एक military operation परफॉर्म किया गया था पर उस तरीके कैसे हुआ था? कितनी युनिट साथ में मिली टी intelligence, ISRO, DRDO सब कुछ साथ में, army साथ में मिलकर उनों नहीं किया था तो वो कैसे गया था? वो बड़ी जानने की रुची थी जब स्क्रिप्ट पड़ा तो और भी excitement आगए कि अब मैं किसको बताऊं यह कि मुझे पता है कि कैसे हुआ था? तो वी वर वर वेटिंग फॉर दिस दे जब दुनिया को बदा लगे क्या हुआ है और मेरे energy of control नहीं हो पारी जोस मेरा चपर फाट जुका है तो यारन I feel very blessed I really really feel very blessed कि इस फिर्म का हिस्सा बनने का मौका मिला और जब अब जो initial reaction भी आ रहा है लोगों का बहुत प्यार मिल रहा है सहराना मिल रही है तो सच मुझ बहुत special feel हो रहा है लिकी कि जैसे कि हम तब को बताएं कर आप आप दिल्ली करें हुए थे आप सब और मुझी से इसके उसपे developments होगी और वो जल्दी दिखाई दिल्गी मतलब कुछ में कुछ प्रिम इंट्रेस्टी की अच्छा भी अच्छा भी आज़िए पिसली बार GST का हुआ था इस बार एक One Window Permission के लिए बात की गई है और कुछ और मुदों पर भी बात की गई है आज पहला compliment तो आप भी लोगों से मिल गया कि जब हम उत्रे गाड़ी से और आप ही ने पूछ लिया हमारा तो वहीं जोश थोड़ा उपर हो गया हमारा तो थैंकी सो मुच और खास शुक्री आप सब का प्रमोशन भूद महनत का काम होता है एक्टरों के लिए और कैमेरा के पीछे जो आप लोग है उनके लिए भी आप हमारे हमें फॉलो करते रहते हैं और यहां से वहां महां से वहां कोई टाइम का ठिकाना नहीं हो तो पहले तो बहुत बहुत शुक्री है और अच्छा रिय तो यह ज़रूर पता था कि एक बहुत ही अच्छी डिरेक्टर के साथ काम करने को मिल रहा है वो जो सबसे जादा बता और अच्टर मेरे लिए बहुत ज़रूरी है और उसके बाद अब जब हम यहां पर हैं वे भी आ सिटिंग औल फस तोगेदर रिलीस के दिन और सब अड़ manner पसंद है। अमने डिली में भी हाँ पर मिले थे का आमी फैमिली से उनको भी बहुत पसंद है तो बहुत अच्छा लग रहा है जब ऑड होर चाहलरे हैं कि आप सब कहानी बत बिलीवीबल है बहुत अच्छी एक बहुत अच्छी फिलम बनी हैं सबने बहुत अच् मैं यूजुली बाहर ज्यादा नहीं निकलता हूँ बट क्योंकि ये इंडियन आर्मी के लिए स्क्रीनिंग थी तो इसके तो मुझे आ नहीं था ये कितनी बड़ी बात है मैं आपको बतानी सेकता हूँ कि अधिया धर ब कुल झालए च़जुली वार निकलते में ये खेयरी में रहते मैरेगर के बगल दिखना अधिया धर कभी घर से बाहर नहीं निकलते हैं? उनका बस चलता पूरी फिल्म वो घर पे शूट कर लेते हैं.. है अज आज ये ताउन तक आये है, hier तक आये है यह भूत बड़ी बात है यह फिल्म की सफलता ही उनको ला सकते हैं Г मांगें नहीं उनका कोल है उनका देश है बोलना की कल्चर पे उनके कल्चर कोने के लिया पड़ागी आप enem लोगने केamıर तुर Lei के देने के लिए भी बाती है वो अपने देश के उधार के लिए कुछ कर रहे हैं, अगर जो ठीक लगता है वो डिसिजिन्स लें, उनके सिविलियंस के हथ में जो उनको लगता है जो भी डिसिजिशन सही है और बाकी राय तो उनकी सिविलियंस की लेना जरूरी है, हम क्या वैटेवेटे हैं आपो लिए तीसी गद्रॉट को शैँ में नदियु कानिया जताते हैं जो इस देष में होता है जो इन परिवारों के यहाँ परिवारों के यहां के जो परिवार और अशनी कि फहले एक तृदक दुर सब्ताँ अब जाहे वो जुपी कान्यों युटे लें की जो कानिय हो जाहे महाराश् लोग रिलेट कर रहे हैं, हाँ यह मेरे महले की कहानी है, यह मेरे देश की कहानी है, तो मुझे लग रहा है हम as a cinema, सिर्फ हिंदी cinema यह नहीं, रिजनल cinema को भी बहुत पावर मिल रहा है, और तोगेदर इस देश का cinema बहुत सही तरीके से आगे बढ़ता है. यही कहना चाहूंगे, मैं तो हिस्सा हूँ, इस fraternity का मैं हाँ काम करती है, इस हिंदी मैं बोलते हैं, करम भूमी है, तो I worship it, I respect it a lot, और I think definitely, जैसे Vicky ने कहा, of course बहुत अच्छा काम हो रहा है, मेरे लिए बहुत बड़ी बात है, I feel very blessed to be a part of such a film, called URI, जो जिस चीज कम define करते हैं, कि एक अच्छा content, एक अच्छा subject, एक honest attempt, और एक sense of purpose के साथ एक film, जो चाहे हमारा culture हो, चाहे हमारा work culture हो, चाहे हमारी Indian Army है, जो core है हमारे देश का उन्हें तर शाहता है, so I think this is in fact rather a very very good time, and this question I feel is regardless and irrespective of that any country feels for whatever they feel is the best works for their country.